जय भीम, नमो बुद्धाय। मैं RAMESH THETE बहुत दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है। कुछ लोग कह रहे थे कहाँ गए RAMESH THETE, कहीं गायब तो नहीं हुए, अता पता नहीं, वगैरह वगैरह तरह तरह की बातें लोग कर रहे थे। लेकिन मैं अपने काम में व्यस्त था और काम कोई दूसरा नहीं कर रहा था, the battle of Bhima Koregaon का ही काम कर रहा था। देखिए, the battle of Bhima Koregaon अपने आप में एक ऐसा विषय है जिसे बिल्कुल ही सामान्य नहीं कहा जा सकता। ये अंगार है, ये क्रांति है, ये कई बार मैं कह चुका हूँ। और इसलिए इस विषय पर फिल्म बनाने का जब सोचा था तब ये बात मैं मान के चल रहा था कि इसमें अड़चने, दिक्कतें आएंगी, संकट आएंगे। लेकिन जिन संकटों का, जिन परिस्थितियों का और विपरीत परिस्थितियों का सामना करके यहाँ तक के आए हैं, वो अगर आप सुनेंगे, अगर आप उसके अंदर जाके देखेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि वाकई ये बहुत कठिन समय था। आज का जो विषय है, इस वीडियो का विषय है, वो विषय मैं इसलिए लेके आया हूँ क्योंकि लोगों के अंदर और ख़ास करके उन लोगों के अंदर ये बात फैल रही थी कि ये फिल्म बनेगी या नहीं बनेगी, रिलीज़ होगी या नहीं होगी, और क्या मतलब संभ्रम की परिस्थिति कैसे निर्माण हो गई और अब इसमें क्या होगा, मतलब तरह तरह की बातें लोग कर रहे थे। तो कुछ लोगों ने मुझे सजेस्ट किया, इन्हीं में से कुछ लोगों ने सजेस्ट किया कि सर ऐसा है, इसमें एक अपडेट आना ज़रूरी है और एक विस्तृत अपडेट, मतलब परिस्थिति की बात करके, फैक्ट्स के आधार पे बात करके हम लोगों से रूबरू हो जाए और उनको बता दें कि अभी का स्टेटस क्या है और क्या बात निकल करके इसमें से आती है। फिर जब लोग जानेंगे तो फिर वो सारी बात क्लियर हो जाएगी। तो आज के इस वीडियो का विषय है, क्यों रुक गई थी film the battle of Bhima Koregaon. रुक गई थी ये मैं कह रहा हूं, अब नहीं रुकी है, लेकिन क्यों रुक गई थी इसका जब ज्ञान हमारे लोगों को होगा तो और ज़्यादा सपोर्ट लोग करेंगे, क्योंकि हमारे, हमारे लोग बाबा साहब के सिपाही हैं, उनको मालूम है कि परिस्थिति से लड़के, तूफान आंधी से लड़के आगे जाना पड़ता है हम लोगों को। तो अगर भीमा कोरेगांव के साथ में कुछ बात हुई है तो वो भी क्या है ये जब लोग जानेंगे तो मुझे मालूम है, मुझे विश्वास है कि लोगों के अंदर वो पुनः वो भावना जागृत हो जाएगी और हम फिर से नई उम्मीद के साथ में इस विषय, विषय की तरफ बढ़ेंगे। देखिए, फर्स्ट शूट हमारा जो शुरू हुआ था वो था 2 फरवरी 2020। 2 फरवरी 2020 और कहाँ शूट शुरू हुआ था? एनडी स्टूडियो करजत, मुंबई के पास एक जगह है करजत, वहाँ पर एनडी स्टूडियो। किसका स्टूडियो है ये? आपने शायद अभी दो चार, दो तीन महीने पहले एक बात सुनी होगी, एक बड़ी घटना घटी थी और वो घटना थी इसी स्टूडियो से संबंधित। हमारी सारी शूटिंग, जो शूटिंग हमारी हुई है वो एनडी स्टूडियो करजत में हुई है और इस स्टूडियो के मालिक थे नितिन देसाई। ये हमारे फिल्म के डायरेक्टर, आर्ट डायरेक्टर भी थे, जिन्होंने देवदास और बड़ी बड़ी फिल्मों में आर्ट डायरेक्शन का काम किया, आर्ट डायरेक्टर नितिन देसाई। जब हम इस स्टूडियो में शूटिंग करने की बात हमारे मन में लेकर के गए थे इनसे मिलने, तो नितिन देसाई जी ने मुझे उनके चैम्बर में वो लेके गए, स्टूडियो में जो चैम्बर है उनका, वहाँ लेके गए और मुझे उन्होंने अपने चेयर पर बिठाया, उनकी चेयर पर बिठाया। मैंने कहा अरे नहीं साहब, मैं बाजू में बैठता। बोले नहीं नहीं सर, आप बैठिए, ठीक है। मतलब जब तक कि उनको हमारा कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिला था, वो चाह रहे थे कि हम उनकी स्टूडियो में शूटिंग करें, तब तक वो इतना कॉर्डियल थे कि अपने चेयर पर ही मुझे बिठाया था और सब कुछ बातें हो के फिर हमारा उनके साथ में एग्रीमेंट हुआ। टोटल 60 दिन की शूटिंग का शेड्यूल बना था और उसके लिए हमसे जो एग्रीमेंट हुआ था वो 4 करोड़ 25 लाख का हुआ था और इस 4 करोड़ 25 लाख में स्टूडियो में शूटिंग करने का, केवल स्टूडियो का भाड़ा बोल रहा हूँ मैं, rent, rent of the studio was 4 crore 25 lakh. अब साहब देखिए, शूटिंग शुरू हो गई और हम 16 मार्च तक की शूटिंग करते रहे। सारे सीन्स जो इम्पोर्टेंट सीन्स थे वो हमने शूट किए और हमको जल्द से जल्द ये शूटिंग कंप्लीट करना था, तो हमने उसी स्टूडियो में जो मतलब एग्रीमेंट के अनुसार जितने जितने लोकेशंस थे सारे हम यूज़ करने के लिए हम अधिकृत थे, क्योंकि हमने पूरा पैसा दिया था। 4 करोड़ 25 लाख का पूरा पेमेंट हमने कर दिया था और ये हम 60 दिन की शूटिंग करने के लिए अधिकृत थे क्योंकि हमने पूरा पैसा दिया था। हम सारे लोकेशंस यूज़ करेंगे, ये उसमें अंकित है एग्रीमेंट में। लेकिन कोरोना आ गया, लगभग 15 मार्च 2020 इर्द गिर्द जो है वो कोरोना की खबर आने लगी और फिर हमारे आर्टिस्ट लोग भी कहने लगे कि साहब ऐसी ऐसी स्थिति है, तो फिर 16 मार्च को ये शूटिंग हमने स्टॉप की, मतलब because of corona. And finally 24 मार्च से तो पूरा देश में लॉकडाउन लग गया था और फिर तो छोड़िए। फिर बाद में जैसे जैसे स्थिति नॉर्मलाइज होने लगी, फिर एक बार हमने एक शेड्यूल लगाने की कोशिश की नितिन जी से बात करके, और फिर शेड्यूल भी लगाया। फिर ऐन वक्त पर उन्होंने कहा कि भाई कोरोना है और इसमें कुछ होता है, किसी की मृत्यु हो जाती तो फिर इसकी जिम्मेदारी आप पे रहेगी। मैंने कहा ये क्या बात हुई? तो बोले नहीं वो तो सरकार का ये है तो, तो आपको जिम्मेदारी लेना पड़ेगा तभी आप शूट कर पाएंगे। तो वो भी वो शूट नहीं हो पाया। फिर तीसरी बार भी हमने प्रयास किया, लगभग यही बातें होते रही और हमने आर्टिस्ट की डेट्स ली थी और मतलब बड़े से बड़े आर्टिस्ट तो हमारे Arjun Rampal जी थे, उनकी भी डेट्स ली थी, अन्य लोगों को भी, अन्य आर्टिस्ट की भी डेट्स ली थी हमने, लेकिन ये हो नहीं पाया। और फिर एक घटना और भी घटी कि शूटिंग के दौरान हमारे डीओपी है, उनसे एक शनिवार वाड़ा का एक लोकेशन है, उस लोकेशन में थोड़ी सी एक स्लिट रह गई थी ऊपर, ऊपर का पर्दा जो है थोड़ा सा खुला था और खुला छोड़ा होगा या छोड़ा रह, रह गया होगा थोड़ा सा, तो उस कारण जो है मतलब शूटिंग होने के बाद की बात बता रहा हूँ, उतने से गलती के लिए हमारे डीओपी की गलती बोलो या गलती नहीं भी हो बोलो, जो भी होगा उसका भी हमसे पैसा वसूला गया। और पैसा कोई छोटा मोटा नहीं था, बोले नहीं साहब इसके तो 20 लाख रुपए लगेंगे, हमने 20 लाख रुपए दे दिया। उसके बाद जब कोरोना आया और इनके पास में सैलरी के लिए, उनके स्टाफ को सैलरी के लिए पैसे नहीं थे, तो नितिन जी ने मुझे फ़ोन किया कि बोले कि अब ऐसा है हमारे स्टाफ को सैलरी देना है सर, आप 25 लाख रुपए की मदद करिए। मैंने 10 मिनट का समय भी नहीं दिया और तत्काल उनको 25 लाख रुपए का भुगतान मैंने rtf से उनको किया। हमारी तरफ से सवा चार करोड़ के अगेंस्ट जो है, मतलब और बहुत बहुत सारी बातें मैं सब बताना नहीं चाहता, लेकिन विस्तार से नहीं बताऊंगा तो आपका भरोसा मेरे पे नहीं बैठेगा। तो लगभग हम 6 करोड़ से ऊपर, मतलब सवा चार करोड़ कहाँ और 6 करोड़ कहाँ, इतना भुगतान करने के बाद में भी नितिन देसाई जी ने हमारी शूटिंग उनके स्टूडियो में होने नहीं दी। केवल 34 दिन की शूटिंग हमको करने दी और बाकी जो हमारा समय बचा था, डेट्स बचे थे 60 में से, वो उन्होंने होने नहीं दी। ये तो हमने अपनी तरफ से डबल यूनिट लगा के हमको जो मतलब फास्ट काम करना तो हमने कर दिया, कर लिया, लेकिन उनको वो मंजूर नहीं था। भाई अरे देखिए भाई, when I am authorized to use all the locations, whether I do it in one unit or uh, two units, that is none of your business, you know. I am using your studio, I paid for that. How can you object to what I am doing when I have paid the money in full?
तो वो भी उन्होंने मतलब अनाप शनाप ये करके एक इतना परेशान कर दिया। मैं मतलब लगातार मतलब हम घुटने टेक के हमने उनको बोला था कि नितिन जी ऐसा है, ये विषय समाज का बड़ा विषय है, लोग क्या कहेंगे। मैं निवेदन करता रहा और इतना निवेदन किया कि मैंने कहा समाज के लिए मुझे मतलब कुछ भी करना पड़े तो भी, मतलब यहाँ इस उस लेवल तक जाकर उनसे निवेदन किया, लेकिन उन्होंने शूटिंग नहीं होने दी। तो अगर भीमा कोरेगांव अभी तक रिलीज नहीं हुई तो उसके सबसे बड़े कारण है नितिन देसाई। और उनका क्या हुआ, नितिन देसाई जी को आखिरी में क्या करना पड़ा, उन्होंने सुसाइड कर लिया ना, उसी स्टूडियो में किया। मैंने बोला था उनको, पर्सनली बोला था मैंने उनको कि नितिन जी आप ये नहीं, हमारी शूटिंग नहीं होने देंगे, समाज का विषय है तो आंबेडकरी समाज की हाई लगेगी आपको। मैंने बोला था उनको, मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं मैं आपको, लेकिन फिर भी टस के बस नहीं हुई है और finally he had to commit suicide. अरे आपने भी हमारे पे, मतलब मैं Producer Director इस फिल्म का करता धरता, अगर मैंने हिम्मत हारी होती तो आपने भी मेरे लिए तो वही परिस्थिति क्रिएट की थी कि मैं आत्महत्या करके भाग जाऊं, लेकिन नहीं, बाबा साहब के सिपाही हैं हम, आंधियों से तूफानों से लड़ कर कर ये समाज यहां तक के आया है। 1818 जब the battle of Bhima Koregaon हुआ था, तब से लेकर अब तक के तूफानों से लड़ करके हम लोग यहां पर आए हैं, तो हम डरेंगे थोड़ी। मैं टूट गया था, मैं बोल रहा हूं, हमारे अपने लोगों ने हमारा साथ छोड़ दिया था। मेरे खून के रिश्ते, मतलब जिन लोगों को मैंने पाल पोस कर बड़ा किया, शिक्षा देकर बड़ा किया, ऐसे मेरे अपने खून वाले लोगों ने भी मेरा फोन उठाना बंद कर दिया था। ये मेरी पीड़ा है और क्या करेगा, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी और अब तक के लड़के आए हैं और परिस्थिति नॉर्मलाइज हो गई है। अब जाके इतना होने के बाद अब जाकर परिस्थिति नॉर्मल हुई है। और मैं आपको सूचित करना चाहता हूं कि आने वाली जनवरी में जो, जो बची है शूटिंग, जनवरी फरवरी में, आने वाले जनवरी फरवरी में ये शूटिंग कंप्लीट होगी और ये film the battle of Bhima Koregaon 2024 में रिलीज़ होगी, हर हाल में रिलीज़ होगी। मेरी फिल्म के आर्टिस्ट मतलब Arjun Rampal, हीरोइन दिगांगना सूर्यवंशी जी और अन्य लोगों से भी मेरी बातें हुई हैं, वह उनकी डेट्स जो है अवेलेबल है और इस हिसाब से हम लोग ये फिल्म की शूटिंग जो बची है वो कंप्लीट करके 2024 में हर हाल में ये फिल्म को रिलीज़ करने की स्थिति में हम लोग आ गए हैं। मेरा निवेदन केवल इतना है, जिन लोगों ने vip passes खरीदे हैं उनमें निराशा है, मैं जानता हूं कि भाई अरे इतना समय लगता है क्या, I agree with you, but sir ma'am, Please look into these circumstances, these were beyond my control. मेरे कंट्रोल से बाहर थी परिस्थिति ये, लेकिन फिर भी मैं डटा रहा हूँ। और मैंने तब भी कहा था कि मेरा चाहे कितना भी बड़ा नुकसान हो जाए, लेकिन मेरे समाज के एक व्यक्ति का नुकसान नहीं होने दूंगा। डिले हुआ, विलंब हुआ, लोगों ने vip passes बुक किए, शेयर्स बुक किए हैं। कुछ लोग मुझे फ़ोन करते हैं, मुझे मैसेज करते हैं, अरे थेटे जी, आप, मैंने आपका पाँच सौ रुपये का vip pass खरीदा है, आप खा गए मेरे पैसे, आपने आंबेडकरी समाज को धोखा दिया है। मतलब बगैर देखिए, आप बोलते हैं उनको गुस्सा आया है, तो स्वाभाविक है, कुछ लोगों को लगता है ऐसा, लेकिन बहुत ऐसे लोग हैं जिन्होंने कुछ भी नहीं कहा और वो आज भी विश्वास करके चल रहे हैं। उनको लगता है कि ये फिल्म रिलीज़ होना चाहिए। अगर मैंने मेरे जीवन की सारी पूंजी मेरे परिवार को तकलीफ में डाल करके, और पूंजी भी कोई छोटी मोटी नहीं थी, करोड़ों रुपए थे, ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, अगर मैंने मेरा सब कुछ इसमें नौछावर कर दिया, लगा दिया बाबा साहब के मूवमेंट को आगे लगा ले जाने के लिए, तो मैंने भी तो पैसा लगा, आपने तो पाँच सौ रुपये लगाए, मैंने कितने करोड़ लगाए ये आके देखिए ऑफिस में आके मेरे, और फिर बोलिएगा कि मैंने क्या किया। मेरे मन में अगर ये ख्याल आता पहले कि नहीं, मैंने मेरे पास जो पूंजी है मैंने केवल मेरे परिवार के लिए यूज़ करना है, तो मैं आपको बता दूं मेरे पास में उतने पैसे थे जिसमें मेरी दो तीन पीढ़ियां तो आराम से घर में बैठ के खाना खा सकती थी और रह सकती थी, ऐश करके रह सकती थी। I did not do that only because of doctor B R Ambedkar और उनका मिशन, बाबा साहब का मिशन। पागल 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 कर देता है ये मिशन कि नहीं, मेरे को रुकना नहीं है, मैं केवल मेरे परिवार के लिए नहीं बना हूं। I have a responsibility to the Ambedkarite mission and I will perform it. मैं कंप्लीट करूंगा। और इसीलिए मैं कह रहा हूं, हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं आपसे, आप सबसे, विश्वास रखिएगा, कोई गलत काम मैंने किया नहीं। इस दौरान कुछ हमारे ऐसे साथी हैं जिन्होंने मदद जरूर की है, सपोर्ट किया उन्होंने, फाइनेंशियल सपोर्ट किया है। मैं उनसे भी कहना चाहता हूं, विलंब जरूर हुआ है, लेकिन मैं बेईमान नहीं हूं, बेईमान नहीं हूं, ईमानदार व्यक्ति हूं। मैं चाहे नौकरी में रहा, कहीं भी रहा, मैंने समाज की सेवा की है, लोगों को सपोर्ट किया है। मैंने किसके लिए किया ये बताने की ज़रूरत नहीं है, सब वो सब सारी चीज़ें रिकॉर्ड पर है। मैं केवल इतना कहना चाहता हूँ, इस फिल्म को प्रोड्यूस करने के लिए जो जो चीज़ें करनी चाहिए थी वो सब हमने की, लेकिन कुछ लोग ऐसे आए जो मैंने अभी आपको बताया किस कारण ये हुआ है।
तो ये ये विलंब इसमें हुआ है। ये कारण था इसका मूल रूप से। और अभी क्या स्थिति है मालूम? अभी जो हमारे पैसे भी उनके तरफ जो दिए हैं, हमारे पास विकल्प है, विकल्प है हमारे पास। या तो हम उसी स्टूडियो में वो बची स्टूडियो शूटिंग कर सकते हैं, या फिर हमारे जो पैसे हैं वो हमको वापस मिल जाएंगे जो बचे हैं, उसके आधार पे हम मुंबई के मतलब फिल्म सिटी में अपना सेट लगा करके शूटिंग कर सकते हैं। विकल्प है हमारे पास, वो करेंगे। दोनों में से जो भी पॉसिबल होगा, जो भी हमको अच्छा लगेगा वो हम करके इस फिल्म की शूटिंग हम कर देंगे। और इसलिए आप ये मान के चलिए, अभी आज जो मैं बोल रहा हूं मतलब कंफर्टेबल होने के बाद बोल रहा हूं, सब बात होने के बाद बोल रहा हूं। इसीलिए मैंने एक सितंबर से लेकर, मैंने बोला था एक सितंबर को ये वीडियो डालूंगा, नहीं डाल पाया। आज की पच्चीस तारीख है, इतना समय लग गया ये करने में। मैंने कहा कुछ ठोस बात करके अगर हम लोगों के पास में जाएंगे तो फिर लोग भरोसा करेंगे। इसके साथ साथ जिन लोगों के मन में किंतु परंतु होगा, उनको मैं एक बात कहना चाहता हूं, उनसे एक बात कहना चाहता हूं। आपके मन में अगर कोई शंका हो तो नागपुर के ऑफिस में आइएगा, एक एक डॉक्यूमेंट आपको दिखा देंगे। मैं मैंने जो बोला है उसका आधार है, एक एक डॉक्यूमेंट आपको दिखा देंगे और फिर आपको कन्विंस करेंगे। तो ये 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 ऑन रिकॉर्ड मैं कह रहा हूं, कोई भी आ सकता है और स्वागत है उनका, हम दिखा देंगे, उनको कन्विंस करेंगे। अब इसके बाद जो मैं आपसे बात करना चाहता हूं, जब ये फिल्म जनवरी फरवरी में बनकर के तैयार हो जाएगी, शूटिंग कंप्लीट हो जाएगी और पोस्ट पोस्ट प्रोडक्शन दो तीन महीना चलेगा, और जब ये रिलीज करने के लिए तैयार हो जाएगी तो उसके पहले से ही हम इसका प्रमोशन शुरू करेंगे। शूटिंग कंप्लीट होने के बाद पोस्ट प्रोडक्शन होता रहेगा, लेकिन तब से लेके रिलीज तक के हम इसका थोड़ा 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 प्रमोशन ये शुरू करेंगे। और उसके साथ जो बहुत ज़रूरी बात हमको करना है वो मैं बात आपसे करना चाहता हूँ, और बात वो है रिलीज़ की। रिलीज़ कहाँ करेंगे? थिएटर्स में रिलीज़ करेंगे। हमने पहले से बोला है कि तीन हज़ार से पाँच हज़ार थिएटर्स में हम ये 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 फिल्म रिलीज़ करना चाहते हैं। मल्टीप्लेक्सेस हों, सिंगल स्क्रीन थिएटर्स हों, मतलब सब में रिलीज़ करना चाहते हैं। आपको मालूम है कि हमारे समाज की जितनी भी फिल्में बनी हैं, मतलब छोटी बनी है, कोई बड़े भीमा कोरेगांव जैसे लेवल की फिल्म अभी तक के नहीं बनी है। किसी Producer ने, Director ने ये हिम्मत नहीं की कि इतने बड़े स्केल पर, कैनवास पर फिल्म को बनाया जाए, क्योंकि बजट बड़ा लगता है। तो थिएटर्स हम लोगों को नहीं मिलते हैं, ये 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 ऑन रिकॉर्ड है, मतलब कोई भी आ, समझ सकता है ये बात। मेरा निवेदन इतना है, अभी तक आपने vip passes बुक किए हैं, लगभग बीस हज़ार vip passes बुक किए हैं, उन्नीस हज़ार समथिंग, उन्नीस हज़ार के आसपास बुक किए हैं।
और हमने आपसे निवेदन किया था कि आप जो है vip passes के माध्यम से एक एक शो बुक करिएगा और जो इंडिविजुअली जो करना चाहते हैं लोग वो करेंगे। ये मैंने निवेदन करके ये बात अपनी बताई थी और इसके अनुसार लगभग बीस हज़ार, उन्नीस से बीस हज़ार पासेस जो है ये बुक हुए हैं। और अगर हम देखते हैं तो कितने शोज़ हो गए, आप इसका हिसाब करिए, इतने ही शोज़ अभी तक के बुक हुए हैं। मैं चाहता हूं कि हमारे पास में एडवांस बुकिंग रहे, ताकि अभी से हम लोग मल्टीप्लेक्सेस के पास जाकर के, सिंगल स्क्रीन थिएटर्स के पास जाके अभी से हम बुक करके रखें कि हमारी फिल्म आने वाली है और ये रहा हमारा एडवांस बुकिंग और ये रहे आपके पैसे। मैं ये करना चाहता हूं, तब जाके देश में क्रांति आएगी। मतलब चौराहे चौराहे पे जो थिएटर्स होते हैं ना, उनमें अगर हमारी हर चौराहे पे, हर थिएटर में, मल्टीप्लेक्स में अगर हमारी फिल्म लग जाए तो तो मजा आएगा। इसलिए मेरा निवेदन है कि आप में से ऐसे कई लोग हैं जो सक्षम हैं, जो समाज के लिए कमिटेड लोग हैं, वो ऐसे लोग हैं हमारे समाज में। 99% छोड़ दो, लेकिन 1% तबका जिसमें मैं भी सम्मिलित हूं, ऐसा है जो बाबा साहब के मूवमेंट के लिए कुछ भी करने को तैयार है। अगर 1% लोगों ने भी तय किया ना, तो ये जो बात मैं कह रहा हूं कि हमारे पास में एडवांस बुकिंग होना चाहिए, वो हो सकता है। इसलिए मेरा निवेदन है, मैं आऊंगा आपके पास, मुझे अपमा-, ठीक है, अपमानित होना पड़े तो कोई बात नहीं, अरे मिशन के लिए अपमानित होना प-, पड़े तो क्या, क्या, क्या फर्क पड़ता है। मैं आपके पास में आऊंगा। हम में से जो सरकारी नौकरियों में लोग हैं, अदरवाइज सक्षम है, बड़े बिजनेस वाले हैं, जो एक शो बुक कर सकते हैं, 200 लोगों का एक शो, यानी कि एक शो की कीमत 1 लाख रुपए, ऐसे कई लोग हमारे समाज में हैं। मैं इन लोगों के पास में जाऊंगा और उनसे निवेदन करूंगा कि आप कम से कम एक शो बुक कर लीजिए। और मैं तो यह भी कह रहा हूं कि अगर आप मतलब मेरे आने के पहले ही आप शो बुक करना चाहते हैं तो अवेलेबल है आपके लिए। आपको क्या करना है, सिंपल है। कोई vip pass भी बुक, बुक करना चाहता है, 500 रुपए का vip pass बुक करना चाहता है, एक पास, दो पास, 10 पास, जो भी, या 200 पासेस का एक शो बुक करना चाहता है, तो उनके लिए मैं अभी से आपको आपके स्क्रीन पर जो है वो अकाउंट नंबर आपको दिखाई देगा। मैं आपको अकाउंट नंबर बता देता हूं। ये HDFC bank Pratap Nagar Nagpur का अकाउंट है, कंपनी का अकाउंट है, RAMESH THETE FILMS LIMITED, HDFC bank Pratap Nagar Nagpur, और अकाउंट नंबर है five nine two one nine eight nine three four double eight nine seven five. I F S C code है H D F C triple zero one seven eight six. ये डिटेल्स आपके स्क्रीन पर आएंगे। इस अकाउंट में भी आप पैसा जमा करके अपना शो बुक कर सकते हैं, vip pass सिंगल हो वो बुक कर सकते हैं, और आपके पते पर ये vip passes हम बाय पोस्ट जो है वो भेज सकते हैं।
आपको ये करने के बाद मेरा जो WhatsApp नंबर है और WhatsApp नंबर आपको दिए जा रहे हैं, वो WhatsApp नंबर आपके स्क्रीन पे दिए जा रहे हैं, वो देख करके उस WhatsApp नंबर पे आपको आपका पेमेंट का स्क्रीनशॉट और आपका नाम, आपका पता, मोबाइल नंबर आदि डिटेल्स दे करके WhatsApp करना है। WhatsApp नंबर दो तीन दिए जा रहे हैं, वो आप देख लीजिएगा, उन पे आपको करके ये भेजना है। आपके पते पर ये vip passes आ जाएंगे और आप इस तरह से ये एडवांस बुकिंग का जो सहयोग है आपकी तरफ से ये आप कर सकते हैं और ये बड़े विषय को आपका सपोर्ट इसमें हो जाएगा। मैं एक बात और करना चाहता हूं, वो ये है कि हमारी जो बहनें हैं, महिलाएं हैं हमारे समाज की, जो बाबा साहब के मूवमेंट में आगे आकर काम करती हैं, मैं उनसे निवेदन करना चाहता हूं, ये विषय ये विषय आपका भी है। आप देखना हमारे महिलाओं पे क्या क्या अत्याचार होते थे और कैसा था वो मंजर, ये जब आप फिल्में देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारी बहनों के लिए अगर बाबा साहब ने कोई कोई बात कही है, और बाबा साहब जब भीमा कोरेगांव जाते थे, वो इस फिल्म के माध्यम से जो बात आप, आप तक पहुंचा रहे हैं हम लोग, तो उसमें आपकी भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। आप भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा लीजिएगा और ये एडवांस बुकिंग में आप सहयोग कीजिएगा। मैं आऊँगा, आपसे भी मिलने आऊँगा, आपसे निवेदन करूंगा, छोटे छोटे प्रोग्राम्स लेंगे हम, छोटी छोटी मीटिंग्स लेंगे, बड़े से बड़े लोग, छोटे से छोटे लोग, सबके पास में मैं जाऊंगा, क्योंकि ये मेरी जिम्मेदारी है और मुझे इसमें कोई छोटापन नजर नहीं लगता, नजर नहीं आता मेरे को, मैं करूंगा ये। और इस तरह से हम इस फिल्म को रिलीज बनाएंगे, रिलीज कराएंगे, जन जन तक पहुंचाएंगे। इसके लिए जो कुछ करना पड़ेगा वो हम करेंगे। आपको आश्वस्त करना चाहता हूं, विश्वास करिएगा, आपको किसी भी प्रकार का धोखा इसमें नहीं होगा। हम वो बहाना भी आपको नहीं बताएंगे, अरे साहब ये नहीं हो पाया, नहीं हो पाया, ये हमारे मुंह में नहीं आएगा। हमने करके दिखाया, ये ये आपको देखने को मिलेगा। और लड़ करके जब यहां तक के आए हैं तो विश्वास से भरा हुआ आज का दिन है, कॉन्फिडेंस है। और उस कॉन्फिडेंस के साथ में मैंने आपसे निवेदन किया था कि ये परिस्थिति थी कि क्यों रुक गई थी film the battle of Bhima Koregaon. अब सारी बाधाएं दूर हो गई है, अब कोई बाधा नहीं है, ये फिल्म की शूटिंग कंप्लीट होगी और ये फिल्म रिलीज होगी। मैंने आपसे जो निवेदन किया, कृपा करके उस पर विश्वास कीजिए। कुछ लोग होंगे जैसे मैंने अभी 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 कहा आपको कि कुछ लोग गाली देते हैं मुझे, अरे बोले थेटे जी आपने धोखा दिया, समाज को धोखा दिया, आम्बेडकरवाद के नाम पर आप पैसा खा रहे हो, पाँच सौ रुपये खाया आपने मेरा। मुझे हंसी आती है, लेकिन ठीक है, मैंने गालियाँ सुनी लोगों की, और ऐसे लोगों के कभी विश्वास, मतलब कभी मैंने अपेक्षा नहीं किया था कि ये ये आदमी ऐसा बोलेगा मेरे को। जिसने देखा है कि ramesh thete ने समाज के लिए क्या किया, वो आदमी मेरे को ऐसा कहेगा, ये मैंने कभी सोचा नहीं था, लेकिन ठीक है, मैं चुप रहा। परिवार को भी तकलीफ पहुंचाई मैंने, परिवार वाले भी कहते कि आपने समाज, मतलब समाज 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 के लिए, आप बाबा साहब के मूवमेंट के लिए, हाँ, अब इससे नीचे जाके बात नहीं करूंगा, लेकिन तकलीफ सह करके भी मैं आज अगर खड़ा हूं तो केवल बाबा साहब के विचारों पर टिक कर कर मैं आपसे बात कर रहा हूं। अब बहुत अच्छा समय आएगा, और बड़ी बातें नहीं करूंगा, लेकिन बहुत अच्छा समय आएगा। मेरी प्राथमिक स्वरूप की जिम्मेदारी है कि इस फिल्म को रिलीज किया जाए, और आपको आश्वस्त करता हूं, हाथ जोड़ के आश्वस्त करता हूं, ये फिल्म रिलीज होगी, बड़े पैमाने पर रिलीज होगी। आपका साथ चाहिए, मुझे विश्वास है आप साथ देंगे और the battle of Bhima Koregaon film इस देश में क्रांति लाएगी। ये बड़ी फिल्म है, आपका विषय, बाबा साहब का विषय है, समाज का विषय है। जय भीम, नमो बुद्धाय। Thank you very much.